फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल कमल नंदलाल पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं कमल नंदलाल का दैनिक राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय, पंचांग बताएंगे, आपका lucky number, lucky colour, lucky direction, lucky time बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर करेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है बुधवार का, तारीख है 16 नवंबर 2022, मार्गशीर्ष कृष्णाष्टमी पर चंद्रमा कर्क राशि और श्लेषा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का लकी नंबर रहेगा सिक्स, लकी कलर रहेगा पिंक, लकी डायरेक्शन रहेगी आग्नेय यानी कि साउथ ईस्ट। राहु काल रहेगा दोपहर को बारह बजे से डेढ़ बजे तक का। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा शाम को छह बजकर उनसठ मिनट से लेकर रात में आठ बजकर अट्ठारह मिनट तक। विशेष क्या है, काल भैरव जयंती है, इसी दिन वृश्चिक संक्रांति भी है और मार्गशीर्ष कालाष्टमी भी है। और हमारा जो स्पेशल उपाय है वो भी मार्गशीर्ष कालाष्टमी से ही जुड़ा हुआ है, काल भैरव जयंती से ही जुड़ा हुआ है। बताएंगे आपको परेशानियों से कैसे छुटकारा मिलेगा, उसके लिए राशिफल आखिर तक देखिएगा। शुरुआत करते हैं राशिफल की पहली राशि मेष के साथ में। आर्थिक लाभ होगा, अच्छे व्यवहार से लोग खुश रहेंगे, मित्रों की मदद से राहत महसूस होगी, सामाजिक छवि निखरने, निखार कर निखर कर आएगी, मित्रों से संबंध सुधरेंगे। उपाय ये करें कि सूखा धनिया कर्पूर से जला दें। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। सेहत बेहतर बनी रहेगी, समय बहुत सकारात्मक रहेगा, तरक्की के नए मौके मिलेंगे, अच्छे लोगों से मुलाकात होगी, कार्यक्षेत्र में नए विचारों पर आप काम करेंगे। उपाय ये करें कि कमर पर बेल्ट बांधें। तीसरी राशि मिथुन यानी कि जमनाई की बात करेंगे। दफ्तर में सहकर्मी सहयोग करेंगे, बुजुर्गों के आशीर्वाद से रुके हुए काम बनेंगे, कार्यक्षेत्र में सफलता मिलेगी, दाम्पत्य संबंध जो हैं आपके बेहतर बनेंगे, घर में खुशी का माहौल रहेगा। उपाय ये करें कि कागज़ पर ब्रीम लिखकर पूजा घर में चढ़ाएं। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। आर्थिक स्थिति ठीक रहेगी, तरक्की के नए मार्ग खुलेंगे, दफ्तर में उच्च अधिकारियों का सहयोग मिलेगा, दाम्पत्य रिश्ते मजबूत बनेंगे, घर पर अतिथि आएंगे। उपाय ये करें कि तुलसी के पौधे पर सुगंधित धूप करें। बात करेंगे पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की। पारिवारिक मतभेद के योग हैं, फिजूल की बहसबाजी से बचें, जीवन साथी के साथ में नरमी से बात करें, सेहत में उतार चढ़ाव रहेगा, मन थोड़ा उदास रहेगा। उपाय ये करें कि घर की उत्तर दिशा में घी का दीपक करें। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। समय कुछ मिला जुला रहेगा, आर्थिक स्थिति ठीक रहेगी, छात्र कड़ी मेहनत करेंगे, दफ्तर में कोई नया प्रोजेक्ट मिलेगा, प्रेम जीवन सफल रहेगा, गुस्से पर काबू रखें। उपाय ये करें कि इलायची का सेवन करें। सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। तरक्की के बेहतर मौके मिलेंगे, दफ्तर में अधिकारी काम से प्रभावित होंगे, लेन देन में सतर्क रहें, परिजनों के साथ में समय बिताएंगे, घूमने फिरने जाएंगे। उपाय ये करें कि धार्मिक चित्र पर तुलसी पत्र चढ़ाएं। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। समाज में रुतबा बढ़ेगा, बेकार के विवादों से दूर रहें, निराशाजनक स्थिति रहेगी, सेहत पर ध्यान दें, पारिवारिक जिम्मेदारी निभाने में कुछ बाधा आएगी। उपाय ये करें कि किसी पेड़ के नीचे कर्पूर जलाएं।
नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। कम मेहनत में बड़ा लाभ होगा, आर्थिक स्थिति सुधरेगी, अचानक धन लाभ होगा, लंबी यात्रा पर जाने के योग हैं, बुजुर्गों की मदद करेंगे, छात्र मेहनत करेंगे। उपाय ये करें कि मक्खन का सेवन करें। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। दफ्तर में काम की तारीफ होगी, मन खुश रहेगा, मेहनत का फल मिलेगा, प्रेम संबंध अच्छे बनेंगे, परिजनों के साथ में धर्मस्थल जाएंगे, दाम्पत्य संबंध जो है वो रसिक रहेंगे। उपाय ये करें कि हरे शेड के कपड़े पहने। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। हर विषय में सोच समझ करके बात करें, निजी काम से यात्रा के योग हैं, मित्रों से अनबन के योग हैं, बहसबाजी से बचें, दाम्पत्य में बेहतर मेलजोल रहेगा। उपाय ये करें कि दैनिक पूजा में घी का दीपक जलाएं। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। फिजूल खर्च बढ़ेंगे, रोके हुए काम पूरे होंगे, ऊर्जावान महसूस करेंगे, घर में सुख शांति रहेगी, सेहत ठीक रहेगी, माता सहयोग करेगी, प्रेम संबंध मजबूत होंगे। उपाय ये करें कि किसी गरीब महिला को हरा कपड़ा भेंट करें। तो दोस्तों अब समय है आज के स्पेशल उपाय का, वो स्पेशल उपाय जो परेशानियों से आपको छुटकारा दिलाएगा। देखिए क्या करें आप, साबुत उड़द पर दही और शहद छिड़क कर, एक तो खास दिन है और दही और शहद जो है ये भगवान भैरव को अति प्रिय है, तो क्या करें आप, साबुत उड़द पर दही और शहद छिड़क कर भगवान काल भैरव पर चढ़ाकर इसे चौराहे पर रख दें और पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें। मंत्र है ह्रीम बटुकाय आपद उद्धारणाय कुरु कुरु बटुकाय ह्रीम। आश्वस्त करता हूं आपको परेशानियों से निश्चित छुटकारा मिलेगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।